हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं VINAYAK TINGLOO आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel smart learning vinayaktingloo में। तो मेरा जो आज का वीडियो रहेगा वो एम एस एक्सेल पर रहेगा। मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप घंटों का काम कुछ ही मिनटों में कर पाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपने आज के टॉपिक पे चलते हैं, जिसके लिए सिंपली मैं एक एम एस एक्सेल की शीट को ले लूँगा। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मैंने सीरियल नंबर ले रखा है, नेम ऑफ आइटम ले रखा है, प्राइस पर आइटम और क्वांटिटी ले रखा है। तो अब मान लीजिए मेरे पास पेन ड्राइव दो है और रैम मेरे पास चार है और हार्ड डिस्क एक है। तो अब मुझे इनको आगे लिखने के लिए तो सिंपली ऐसे लिखना पड़ेगा, जैसे मैंने बोला आप मेरे पास पेन ड्राइव दो है तो टू नंबर्स लिखना पड़ेगा इसके आगे कुछ इस तरीके से। और अगर मुझे रैम के आगे लिखना पड़ेगा तो मैं लिखूंगा, जैसे मैंने चार कहा आपसे एग्जाम्पल के तौर पे, सपोज मान लीजिए कि मेरे पास चार है, मैं इसके आगे नंबर्स लिखूंगा कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। तो और अगर मुझे अब हार्ड डिस्क मेरे पास एक है तो मुझे वन नंबर लिखना पड़ेगा, मतलब मेरे पास एक ही है। तो ऐसी कंडीशन में मेरे पास तो सिर्फ छः एग्जांपल्स हैं, तो यहाँ पे मैं मैनुअली कर सकता हूँ। पर अगर आपके पास हंड्रेड्स में आइटम्स हैं या अगर आपके पास फिफ्टी या फोर्टी आइटम्स ये मान लेते हैं और ये आपका डेली का काम है, तो आपके ऐसे नंबर से नंबर लिखते रहेंगे, ये तो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाएगी। तो इसके लिए मैं आपको एक शॉर्टकट ट्रिक बताने वाला हूँ, या आप कह सकते हैं एक फार्मूला बताने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप ये काम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको मैं कर देता हूँ रिमूव। आपने सिंपली सिलेक्शन करनी है उस क्वांटिटी की पूरी सेल्स की जहाँ तक आपका डेटा है। मेरे तो यहाँ पे छः है, मैं सिंपली ड्रैग करके सिलेक्ट कर रहा हूँ। अगर आपके पास ज़्यादा है, मान लीजिए हंड्रेड्स में है, तो आपको एक ट्रिक बताता हूँ। आप पेन ड्राइव जैसे मेरा पहला नंबर पे, इस पर क्लिक कीजिएगा, कंट्रोल और डाउन एरो को क्लिक कीजिएगा, आप एंड वाले पे आ जाएंगे। जैसे मैं आया हूँ, सिंपली यहाँ क्वांटिटी पे आइएगा, फिर शिफ्ट की और कंट्रोल की को प्रेस करके रखिएगा, रिलीज मत कीजिएगा और सिंपली अप एरो को क्लिक कीजिएगा। ये ओवरऑल जितनी भी आपकी सेल्स होंगी जो टॉप तक वो सबको सिलेक्ट कर लेगा, जैसे कि मैंने किया है अभी आपके सामने। तो चलिए अब क्या करना है, इसके बाद आपने सिंपली अपने कीबोर्ड से शॉर्टकट की को प्रेस करना है, जो रहेगा कंट्रोल वन। आप जैसे इसको प्रेस करेंगे आपके सामने फॉर्मेट सेल्स खुल जाएगा। आपने यहाँ पे कस्टम पे आना है, जनरल को करना है रिमूव, और इसके बाद यहाँ पे हम एक फार्मूला लिखेंगे, या आप कह सकते हैं ट्रिक का जो हम यूज़ करने वाले हैं वो लिखूंगा मैं, जिसमें हम लिखेंगे bracket equal to one bracket close. इसके बाद हम सिंपली लिखेंगे, इधर थोड़ा स्पेस दीजिएगा, यहाँ पे लिखिएगा आप हैश। हैश लिखने के बाद मैं लिख रहा हूँ कि इक्वल टू वन, अगर मेरी कोई भी चीज़ एक है तो वो मुझे क्या मिलनी चाहिए। सिंपल सी बात है, कोटेशन मार्क और स्टार्ट करूंगा, इस पर लिखूंगा नंबर, जैसे मैं आप देख सकते हैं, कोट्स बंद करूंगा, उसके बाद मैं स्पेस, इसके बाद मैं लिखूंगा सेमी कॉलन। सेमी कॉलन देने के बाद फिर से मैं हैश का यूज़ करूंगा, स्पेस दीजिएगा, फिर हैश लिखिएगा, हैश के बाद फिर से थोड़ी स्पेस दीजिएगा, इसके बाद आप कोट्स को फिर से शुरू कीजिएगा और इसमें लिखिएगा नंबर्स।
और उसके बाद कोड को फिर से क्लोज कीजिएगा। यहाँ पे हमारी प्रोसेस खत्म होती है और सिंपली आप कीजिएगा ओके। तो अब मेरा काम हो चुका है। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे लिखता हूँ वन और मैं एंटर की को प्रेस करूँगा तो इसके आगे आ जाएगा, इसके आगे आ जाएगा वन नंबर। अगर मैं लिखता हूँ फिफ्टीन तो ये दिखाएगा फिफ्टीन नंबर्स। अगर मैं लिखता हूँ ट्वेल्व, ट्वेल्व नंबर्स, फिर से वन लिख के देखते हैं, वन नंबर, टू लिखेंगे तो टू नंबर्स, एंड अगर मैं हंड्रेड भी लिख लूँ तो नंबर्स ही आएगा। ये ज़रूरी नहीं है आप नंबर ही लाए, जहाँ पे मैंने नंबर लिखा है आप वहाँ पे कुछ और लिख सकते हैं। जस्ट लाइक अगर यहाँ पे कुछ ग्रेन्स होती, just like rice, wheat, flour, कुछ ऐसी आइटम्स होते तो आप उसको केजी और केजीज में लिखते हैं, किलोग्राम्स एंड किलोग्राम। और अगर आपके पास यहाँ पे कोई लिक्विड फॉर्म में होता just like petrol, diesel, kerosene या मस्टर्ड ऑयल, तो आप उसको लीटर और लीटर्स में लिख सकते थे। तो जहाँ पे मैंने नंबर लिखा है आप वहाँ पे कुछ और चीज़ भी लिख सकते हो और आप आसानी से अपने काम को कर सकते हैं। तो I hope आपको मेरी आज की बनाई हुई वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thanks for watching the video.